बिहार पुलिस ने लूटी गए घटना को महज 22 घंटेक अंदर किया खुलासा बिहार के गया जिले में लूट की घटना को महज 22 घंटेक अंदर ही बिहार पुलिस ने लूटी गए 9600 रुपया के साथ दो अपराधी को गिरफतार कर लिया उसके पास एक देशी कट्टा दो जिन्दकार दुस्री बरामद किया गया वतिया गय है किस घटना में कारेट करने में माइक्रो फाइनेस बेंक एक एजेंट का भूमिकारा जिसकी पू्ष्टी गया कि वरिये पुलिस अधिक्षक ने किया है इस नीज को अधिक सधिक सियर किजिए लाइक किजिए कमेंट किजिए अपराद में अपराद कर भी है और बड़ी घटना को अंजाम देने के लिए इस सुचना के प्राप्त होते ही एजडिपयों शेघाडी को और इसे चो बहेड़ा एब मन्नी पुलिस को दादिकारी एब उकरिमियों की एक टीम बनाएगे और टीम के द्वारा जब मौला नगर कमरिया टार में जब वहां पर चापेमारी की गए तो वहां पर देखा गया क दो मोटर साइकल लगा करके कुछ लोग खड़े हैं और यूजना बना रहे हैं पुलिस गारी को देख करके वहां से भाग खरे हुए परन्तु दो वेक्तियों को पुलिस के द्वारा दौर कर पकड़ा गया और एक मोटर साइकल सवार कुछ अप्राद कर में जंगल का परना कर रहने वाले हैं और जब इनकी तलासी लिया गया तो इनके पास एक देसी कटा एक स्मार्ट मोबाइल फोन और एक मोटर साइकिन तथा राजकुमार के पास से एक देसी थरनिक ब्रामस हुआ इस संबंध में बहेरा थाना कान संख्या एक 104 अब्लिट 24 घरज कर आगे भी सिर्पकार से लगाता रामियान जाइड़ा